भाई साहब दो साल जो बंद हुई कोविड के चलते यात्रा इस बार क्या पुराना जैसा जोश है कि नहीं अभी तक? मुख्य मुख्यमंत्री जी ने कहा था सरकारी हेलीकॉप्टर से कांवड़ियों पे फूल बरसाए जाएँ। तो क्या jhansi में इस यात्रा पर इस पॉसिबिलिटी प्रशासन पूरा सहयोग करेगा यात्रा में?
देखिए
मामला सामने आया है जो हर हर शंभू गाना लिखा गया वो एक मुस्लिम महिला द्वारा लिखा गया उसके खिलाफ मौलवियों ने फरमान निकाल दिया। इसको आप किस प्रकार देखते हैं? नमस्कार आप देख रहे हैं the AZAD AWAZ apkemuddeapkiawaz। सभी से भक्तों के लिए एक खुशखबरी है दो साल बाद फिर से kawadyatra शुरू होने जा रही है और इसी क्रम में आज हमारे साथ हैं kawadyatra के आयोजक संजीव श्रृंग ऋषि जी। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार।
भाई साहब दो साल जो बंद हुई कोविड के चलते यात्रा इस बार क्या पुराना जैसा जोश है कि नहीं अभी तक?
बिल्कुल, कांवड़ियों में उससे ज़्यादा जोश नज़र आ रहा है। पिछले दो वर्ष कोविड के कारण हम सब लोगों ने ऐसे हालात देखे हैं, जिसके कारण से हम लोगों ने इस यात्रा को स्थगित किया। पिछले सात वर्षों ये हमारी यात्रा कंटिन्यू लगातार चल चल रही है और एक विशाल यात्रा का रूप यह ले चुकी है। bundelkhand की ये कांवड़ की सबसे बड़ी kawadyatra है।
कितने कांवड़ियों के आज आते थे अभी तक और अभी तक कितने पहले कितने आते थे और अभी तक कितने आते थे?
अभी अभी तक हमारे पास लगभग साढ़े चार हजार रजिस्ट्रेशन कांवड़ यात्रियों के हो गए हैं और लगभग चार हजार रजिस्ट्रेशन महिलाओं के हो गए हैं। kawadyatra हमारी orchha से शुरू होती है और बड़ी भव्यता के साथ वहाँ से निकलती है। orchha में पाँच हजार कांवड़ यात्री और हमारे लगभग चालीस से पचास डीजे के साथ ये यात्रा और चार पाँच बग्गियाँ जिसमें भगवान भोलेनाथ के स्वरूप रामचंद्र जी, सीता जी, लक्ष्मण जी, इनके स्वरूप लेकर के हम लोग वहाँ से निकलते हैं और वहाँ पैदल यात्रा हमारी निकलती है। पूरे यात्रा भर उनका जबरदस्त लोग स्वागत करते हैं। उसके बाद तीन बजे से चार घंटे में लगभग jhansi पहुँचती है। jhansi में जेल चौरा स्थित यहाँ पर हम कम से कम छः से सात हजार महिलाएँ यहाँ एकत्रित होती हैं कलश लेकर के, और कलश लेकर वो कांवड़ यात्रियों के साथ साथ आगे उनके स्वागत में चलती हैं, कांवड़ यात्री पीछे चलते हैं और यहाँ का jhansi का जनमानस एक साथ होकर उस यात्रा में शामिल होता है। तो आप मान के चलिए कि लगभग से पंद्रह से बीस हजार की ये यात्रा एक भव्य यात्रा है। ऐसी यात्रा पूरे bundelkhand में इतनी संख्या की दृष्टि से नहीं निकलती है, बल्कि मैं कहूँ पूरे उत्तर प्रदेश में लोग तो निकलते हैं जत्थों में पाँच सौ, दो सौ, ढाई सौ, सौ, पच्चीस ऐसे, लेकिन सामूहिक रूप से इतनी बड़ी यात्रा अभी तक नहीं निकलती है। तो हम ये इसकी विशेषता
जैसे मुख्य मुख्यमंत्री जी ने कहा था सरकारी हेलीकॉप्टर से कांवड़ियों पे फूल बरसाए जाएँ तो क्या jhansi में इस यात्रा पर इस पॉसिबिलिटी
देखिए, हमने एक पत्र उनको जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से हमने भेजा है और वहाँ पर मुख्यमंत्री को वो जाएगा। मुख्यमंत्री अगर उसको मुझे लगता है कि ऐसा हो सकता है, वो, वो संज्ञान लेंगे तो निश्चित रूप से यहाँ पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा भी हो सकती है।
और यहाँ प्रशासन पूरा सहयोग करेगा यात्रा में।
पूरा सहयोग करेगा क्योंकि कोई नई यात्रा नहीं है, पिछले कई वर्षों से यात्रा ही हो रही है, तो प्रशासन भी अच्छी तरह से यात्रा और यात्रा की भव्यता के बारे में जानता है, तो पूरी व्यवस्था करेगा।
मुख्यमंत्री जी ने कहा kawadyatra के डीजे पर कोई आपत्तिजनक गाने ना बजे जिससे धार्मिक उन्माद फैले, इस बात का ख्याल रखा जाएगा?
बिल्कुल रखा जाएगा और कोई भी ऐसा गीत संगीत नहीं होगा जिससे किसी प्रकार से लोगों को परेशानी हो। सामूहिक रूप से भोलेनाथ के भक्ति के मैं गीत उसमें बजेंगे और भक्त सभी भक्तगण हैं, कांवड़िए तो वैसे ही भक्तगण हैं, सभी थिरकते नाचते गाते अपने चलेंगे।
कि अभी एक मामला सामने आया है, जो हर हर शंभू गाना लिखा गया वो एक मुस्लिम महिला द्वारा लिखा गया, उसके खिलाफ मौलवियों ने फरमान निकाल दिया, इसको आप किस प्रकार देखते हैं?
देखिए, ये तो एक जो कि भारत सभी धर्मों को समायोजित वाला देश है और हमारे हिंदू धर्म के लोग भी मुस्लिम देवताओं के उनके गीत वगैरह गाते हैं। आपने फिल्मों में वैसे भी सब जगह सुने होंगे, भक्ति के गीत सुने होंगे। अगर उसमें से किसी भक्त ने या मुस्लिम व्यक्ति ने गा दिया तो इसमें क्या परेशानी है?
मौलवियों ने तो फतवे जारी कर दिए।
देखिए, उनका तो हर बार कोई भी यही तो कट्टरता है, यही कट्टरता आगे उन्माद पैदा करती है। ये काम नहीं करना चाहिए था किसी के धर्म के लिए किसी ने गाया है, लिखा है, इसमें क्या आपत्ति है?
धन्यवाद। आप देखते रहिए the AZAD AWAZ, apkemuddeapkiawaz।
अगर आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हर वीडियो हो आपके पास। धन्यवाद। बने रहिए the AZAD AWAZ के साथ।